गाइस यहाँ पे एक नया इवेंट आ चुका है free fire के अंदर और ये जो है कोलैबोरेशंस वेपन है जो अपना अटैक ऑन टाइटन के साथ है, ठीक है। तो इसमें P ninety and M ten दोनों है अवेलेबल, एम टेन फोर्टीन। तो गाइस इस इवेंट में आपके कितने डायमंड्स लग सकते हैं वो आज के इस वीडियो में बताने वाले हैं और आपको कैसे मिलेगा गाइस। और गाइस ऑल्सो मैंने अर्निंग एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन पे दे रखा है, आप लोग फ्री में डायमंड लेना चाहते हो तो ले सकते हो, ठीक है। तो गाइस इस वाले इवेंट के बारे में बताना चाहूँगा। अभी मेरे पास है ट्वेंटी डायमंड्स, क्योंकि गाइस मैंने मॉर्निंग में कितना डायमंड, पंद्रह सौ के करीब डायमंड गाइस मैंने ऑलरेडी उड़ा दिया है, पंद्रह सौ से ऊपर डायमंड। तो गाइस अभी मेरे पास डायमंड नहीं है, लेकिन गाइस मैं एक रोल ज़रूर करूँगा क्योंकि एक रोल करना ज़रूरी है। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो कि मैंने एक रोल किया, चार मेरे को आया है। तो गाइस यहाँ पे ऐसे कुछ खोपड़ियाँ बन रहे हैं एंड इस खोपड़ी पे जाने में कुछ ना कुछ आपको मिलेगा। एंड जो इसमें रिडीम पॉइंट्स है, जो प्राइस पुल है, तो प्राइस पुल में आपको ये सब देखने को मिलते हैं, जो आपको कुछ ये सब चीज़ें हैं, ठीक है, मतलब जो आप यहाँ से देख रहे हो। तो मेन चीज़ आपको चाहिए, इसलिए जो चाहिए वो है ये वाला, और ये वाला मिलेगा तभी जाके आप यहाँ पे रुकेगा। अब ये वाला मिलेगा कब? ये तभी मिलेगा जब आप यहाँ पे ट्वेंटी डायमंड और नाइन्टी डायमंड से स्पिन करोगे, ठीक है। और इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए आपको स्पिन करना होगा। जैसे कि मेरा वाला जाके यहाँ पे रुक चुका है, ठीक है। अब ये वाला बाई चांस अभी इसके बाद मैं स्पिन करूँगा और मेरा दो आ गया तो यहाँ पे चला जाएगा ये, और मेरे को एक मिल जाएगा, ठीक है। अब ये टोटल जो चीज़ें होंगी इसमें करीबन मैं बता देता हूँ कितना डायमंड लग सकता है। अगर आपका लक अच्छा रहा तो आपके कैसे भी करके छः सौ सात सौ डायमंड लग जाएंगे, आठ सौ डायमंड। और अगर मतलब पुराने प्लेयर्स होंगे तो उनके कम से कम तो तीन हज़ार, मतलब जो बहुत पुराने होंगे तीन हज़ार भी लग सकता है, लेकिन पंद्रह सौ डायमंड में आपका निकल जाएगा ये एम टेन अगर आप निकालना चाहते हो तो। अब इसको लेने से पहले मैं बताऊंगा कि आप ले सकते हो नहीं ले सकते हो, लेकिन हाँ गाइस मैंने अपना गेमप्ले का वीडियो गाइस अपलोड कर रखा है UNIQUE ARMY चैनल पे, एंड उसका कोई नेम सजेस्ट करना है और जाकर ज़रूर देखना उस वीडियो पे। और हाँ, उस पर हमने एलीट पास का गिव अवे कर रखा है, फ्री में एलीट पास चाहिए तो जाके आप उस पर कमेंट कर देना, ठीक है। फ्री में इलाइट पास चाहिए आपको तो कमेंट कर देना उस वाले वीडियो पे, ठीक है। तो मैंने गेमप्ले का वीडियो अपलोड कर दिया है, जिसको भी फ्री में एलीट पास चाहिए, जिसको भी भाई जाके कमेंट कर देना। एक विनर को हम लोग देने वाले हैं डायमंड, सिर्फ जाके आपको अपना गेम कार्ड ही दे देना है, ठीक है। अब रहते हैं रिडीम पॉइंट पे। तो रिडीम पॉइंट पे आपके पास अगर ये वाला चीज़ तीन है, तीन, तो जाके ये पी नाइन्टी मिलेगा। और ये अगर आपको चाहिए तो इसके लिए आपको पाँच लेना पड़ेगा, यानी कि मैंने आपको सीधा सीधा बता दिया, पी नाइन्टी से कोई वास्ता नहीं है आपका, पी नाइन्टी निकालना भी मत, ठीक है। अब हम लोग चलेंगे और इसके एट्रीब्यूट्स को देखेंगे कि एट्रीब्यूट्स इसके क्या कहते हैं। तो आपको पता होगा कि इसको जो एट, इसके एट्रीब्यूट्स हैं मैंने देखे थे कुछ सर्वर्स पे, तो मैं आपको बता ही देता हूँ उस चीज़ के बारे में।
ये क्या हो रहा है? तो गाइस जो आप यहाँ पे देख रहे हो, तो कुछ गड़बड़ हो रहा है क्या बार बार से? गाइस जो आप यहाँ पे देख रहे हो कि इसमें डैमेज डबल अगर सेम एट्रीब्यूट्स है तो गाइस आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। तो मैं प्रेफर करता हूँ रेट ऑफ फायर को, इन सब गन्स में रेट ऑफ फायर को मैं बिल्कुल प्रेफर करता हूँ। एंड इसमें है डैमेज डबल, सिर्फ इसकी बात कर रहा हूँ मैं, तो इसमें डैमेज डबल है, आर्मर का भी है और रीलोड स्पीड कम है, मतलब रेट ऑफ फायर का कोई सीन ही नहीं है। तो अगर आप ऐसे भी नॉर्मल अगर आप डबल बैरल चलाते हो तो आप लोगों के लिए तो ये गन है ही नहीं, क्योंकि अगर ये गन आपके लिए है तो आप जाकर ट्राई कर सकते हो। आर्मर का कुछ दिया गया है तो सही ही होगा, और डैमेज डबल है बट रेट ऑफ फायर नहीं है। तो अगर आप रेट ऑफ फायर के शौकीन हो, आप डबल बैरल चलाते हो एम एटीन एटी सेवन का, तो उससे अच्छा तो ये नहीं है, फोकट का ही वो चीज़ अच्छा होगा। ओवरऑल बात की जाए इस गन की तो ये गन मेरे को उतना खास लगा नहीं है। पी नाइन्टी की बात की जाए तो इसके अंदर अगर सेम एट्रीब्यूट्स इंडियन सर्वर पे है तो मैं बात कर रहा हूँ, रेट ऑफ फायर प्लस है, आर्मर वाला भी प्लस है, ठीक है। रुको मैं कुछ और चेक कर लेता हूँ। तो मैं इधर क्यूपिड स्कार को एक चेक कर लेता हूँ, क्योंकि वो चीज़ पता चल जाएगा उससे कि आखिर क्या कह रहा है वो चीज़। तो चलो मैं इससे थोड़ा कंपेयर कर लेता हूँ, कहाँ गया कंपेयर करने के लिए गाइस। तो चलो ये वाला पकड़ लेते हैं, कहाँ कहाँ गया ड्रैगन है क्या? हाँ, damage double, rate of fire plus magazine, सही है, बिल्कुल सही है। और ये रहा क्यूपिड स्कार, तो damage plus rate of fire double, range कम, मतलब सेम मिल रहे हैं, समझ रहे हो आप, सेम मिल रहा है। तो मेरे को तो नहीं लगता है कि इस वेपन को आपको लेना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर डैमेज डबल है, आर्मर प्लस। और पी नाइन्टी की बात की जाए तो पी नाइन्टी बिल्कुल नॉर्मल है, और मैं इसके लिए मूवमेंट स्पीड भी स्लो है तो उतना रिकमेंड तो नहीं करता, बट सही है, ओवरऑल सही है। जिसके पास कुछ भी नहीं है ना उसके लिए सही है। और अगर आपके पास पी नाइन्टी का स्किन है तो ले सकते हो आप। और एक बात और बता दो गाइस, क्योंकि देखो अगर आपके पास कोई वेपन, अगर देखो अच्छा कोई वेपन का जो एट्रीब्यूट्स अच्छे होते हैं तो उसको सीधा रिवील किया जाता है कि हाँ ये वेपन अच्छा सा, आपको सीधा समझो आप, इस पर कहीं भी एट्रीब्यूट्स अभी नहीं दिया गया, बाद में दिया जाएगा, अभी नहीं दिया गया है। अच्छा एट्रीब्यूट्स रहता तो ज़रूर देता है यहाँ पे कि रेट ऑफ फायर ये है, डैमेज ये है, अच्छा रहता तो ज़रूर देता। चलो मैं अब दिखाता हूँ आपको। तो शॉटगन में बात हो रही है तो गाइज अगर आप ये भी यूज़ करते हो, अब तो कोई यूज़ करता नहीं, रेट ऑफ फायर इसका कम होता है, रेट ऑफ फायर की वजह से कोई गन यूज़ करता नहीं जल्दी। डैमेज डबल है, सही है, उसका भी डैमेज डबल था ना जो भी था। और यहाँ पे आप देख सकते हो रेट ऑफ फायर प्रेफर लोग करते हैं, रीलोड स्पीड, ये सब चीज़ें प्रेफर करते हैं गन के अंदर, और यही सब चीज़ें होती है। और एम एटीन एटी सेवन तो वैसे भी उसका बॉस है। पी नाइन्टी की बात की जाए, जो आप पी नाइन्टी की बात करते हो कि पी नाइन्टी कैसा है, तो मेरे पास पी नाइन्टी का ज़्यादा स्किन नहीं है, बट डैमेज प्रेफर करते हैं हम, तो उसमें अंदर रेट ऑफ फायर है और आर्मर वाला है, तो डैमेज ही सही है, मतलब उतना कुछ खास है नहीं। अगर आपके पास नहीं है तो आप ले सकते हो, अगर आपके पास है तो फिर छोड़ दो। बस इवेंट यही था, मैंने आपको दिखा दिया, बता दिया, सब कुछ बता दिया ओवरऑल। अब आपके ऊपर है, आ, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर आपका मन हो तो, अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कर देना, ठीक है, अन्यथा मत करना, कोई दिक्कत नहीं है।